तो वेल्कम टू जी आरेस टेक्निकल तो कैसे हो आप से आज के इस वीडियो में आप लोगों को पटना विमेंस कॉलेज से रिलेटेड बहुती बड़ी अपडेट बताने वाली हूं तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास तक देखिएगा वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो यह जो अपडेट है यह पटना विमेंस कॉलेज के तरफ से है और यह जो नोटिस है वो 17 तरीकी डेट में निकाला गया है ठीक है अब यह जो अपडेट है यह एडमिशन के रिगार्डिंग है काफी समय से जो बच्चे थे बहुती ज़दा परेशान थे कि हमारा जो मे नहीं आया है क्या मेरिट लिस्टू आएगा मेरिट लिस्टू कब तक आ जाएगा क्या हमारा रॉल नंबर उसमें होगा एडमिशन प्रोसेस किया है तो आपके तमाम सवाल के जो जवाब है मैं उस वीडियो में देने वाली हूँ तो वीडियो पर अंतक बने रहें और वी दिया था उनलाइन ऑफलाइन किसी भी तरीके से तो जो मेरिट लिस्टू है वो निकल करके आ जा चुका है ठीक है चली देखते हैं इसके वारे में हापे क्या लिखा गया है तो आप लोग सेलेक्ट हो ठीक है यहां पे लिखा गया है काइंडली टेक यॉर एडमिशन ऑफ लेना चाहते हैं तो आप लोगों को एडमिशन लेने के लिए जाना होगा यानि की ऑफलाइन जोकर के पेरेंट्स के साथ 21 तारीक को आप एडमिशन ले लेना होगा ठीक है एडमिशन आपका ओफलाइन तरीके से होगा अब यहां पर लिखा गया है कि कैंडिडेट्स 12 का मार्क शीट है वो लेकर के जाना है SLC, CLC, Character Certificate, Car Certificate अगर आप रिजर्व कैटिगरी से बेलॉंग करते हो तो फिर यहां पर बोला जा रहा है अगर आप Christian Candidate है तो आपको Baptism Certificate जो होता है वो लेकर के जाना है आप लोग फॉर्म भी फिलब कर रहे होगे तो आपको Bapt बैप्टिजम सेटिफिकेट मिला होगा तो काफी बच्चे परिशान हो गएते कि Baptism Certificate होता है तो वाज क्रिश्चन Candidate के लिए होता है इसके अलावा आपको लोगों को माईगरेशन सेटिफिकेट लेकर के जाना है अगर आप भी एसे तो जरूरी नहीं है और इसके साथ आप लोग जब भी पत्ना में इंच कोलेज के लिए अपलाई करे थे तो आप लोगों को अप्लिकेशन फॉर्म और एड्मिट कार्ड मिला होगा तो उसको आप लोगों को डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा लेना है अगर है तो आपको डिरेकल लेकर के जाना नहीं है तो यहां पर पॉइंच नम चेर्ट नहीं और किली है तो आपको निकल वा करके आपको लेकर जा सकते हैं यहां तो आफ को जब जायोगे झालेज अपने पेरेंट्स के साथ तो आपको डॉसनल अनुच कर को आ सब्सक्ल такая आजिए से निकाल करके ने तो वह एम स्टोर की पांय तो आपको इस फॉर्म को फिलप करना है उसमें पेरेंट्स का भी सिगनेचर चाहिए होता है तो पेरेंट्स को साथ लेकर के जाना क्योंकि आपको वहां पेरेंट्स को फीस भी पे करना होगा तो इसके लिए